हेलो फ्रेंड्स, क्लासरूम पर आपको अपना assignment कैसे डालना है हम यहाँ पर आपको अच्छी तरह से क्लियरली बता रहे हैं, क्योंकि कई स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न आ रही है, तो आप यहाँ से देख सकते हो। पहले आपने जो क्लासरूम डाउनलोड की हुई है ऐप, वहाँ पर अगर आप जाओगे तो देखो जो अपने यूनिवर्सिटी के हैं वो यहाँ पर आ गए हैं कि अगर आप commerce और मैनेजमेंट की assignment डाल रहे हो तो आप यहाँ पर क्लिक करोगे, अगर आप आरएम की डाल रहे हो तो यहाँ पर, और प्री पीएचडी अगर आप commerce और मैनेजमेंट अपने सब्जेक्ट स्पेसिफिक डाल रहे हो तो आप यहाँ पर, और कंप्यूटर के लिए आपने पहले ही डाल चुके हैं। तो देखो हम commerce एंड मैनेजमेंट की डाल रहे हैं, तो देखो ये आ गई हमारी। यहाँ पर आप किस तरह से डालना है, यहाँ पर अगर आपने उसका लिंक बना रखा है तो अगर आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपका लिंक आ जाएगा। और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने assignment की पीडीएफ बनाकर उसको आप गूगल ड्राइव पर सेव करोगे और वहाँ से उसकी जो लिंक है उसको कॉपी करके यहाँ पर आप क्या कर दोगे, शेयर कर दोगे, तो आपका assignment क्या हो जाएगा, यहाँ पर डल जाएगा। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से आपको अपना assignment डालना है और अब आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और देखो जिनका assignment डला हुआ है उनके यहाँ पर नाम और सब्जेक्ट्स, रोल नंबर वगैरह यहाँ पर आए हुए हैं। तो इसी तरह आप दूसरे सब्जेक्ट्स का भी यहाँ पे डाल सकते हो। तो सभी सब्जेक्टों के ऐसे ही डालने हैं, इसमें कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। तो आप डाल के देखना, अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा।